Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 18 मैथमेटिक्स की है, 8th class के बच्चों के लिए 26 तारीख की है, ठीक है, इंग्लिश मीडियम में है, जिसमें हम पाइथागोरियन ट्रिपलेट को पढ़ेंगे आज, ठीक है। तो dear students, Ram is studying in class 8th, he like to play with numbers. तो राम जो है 8वीं क्लास में पढ़ता है और वो नंबर्स के साथ खेलना पसंद करता है। He thinks of one even number, उसने एक इवन नंबर के बारे में सोचा। Then he think three other numbers related to 2, फिर उसने 2 से रिलेटेड ही और भी 3 नंबर सोचे, जैसे कि he got first number 4 by multiplying 2 by 2, ठीक है, यानी कि 2 को 2 से गुना करने पर उसने उसे क्या मिला, 4 मिला, ठीक है। तो he gets second number by adding 1 to the square of 2, फिर उसने 2 का स्क्वायर किया और उसमें 1 ऐड कर दिया तो एक नंबर मिला। And he get third number by subtracting 1 from the square of the 2, ठीक है। फिर उसने स्क्वायर जो था 2 का उसमें से एक घटाया तब उसको एक नंबर मिल गया 3। He gets the set of 3 numbers 3 4 5, इस तरीके से उसको 3 नंबर मिले 3 4 5। Then he thinks if there is any relation among these 3 numbers, फिर वो सोचता है कि क्या इनके बीच में कोई रिलेशन है। He found that sum of the square of two numbers 3 and 4 is equal to the square of third number 5। तो जो स्क्वायर का सम है दो नंबर्स का वो थर्ड नंबर के स्क्वायर के इक्वल है, जैसे कि 3 तिया 9, 4 चौक 16, इन दोनों का सम भी 25 आता है और 5 का स्क्वायर भी 25 होता है, ठीक है, तो इसके इक्वल है। अब बेटा इसको क्या बोलते हैं, do you know who observe this property of a number the first time. अब बेटा इसके बारे में सबसे पहले किसने ऑब्जर्व किया था तुम जानते हो? तो बेटा इसके बारे में पाइथागोरस ने ऑब्जर्व किया था, ठीक है। तो पाइथागोरस कौन थे? Was the mathematician and philosopher. He observe this property of a number, that's why this is called the Pythagorean triplet. अब पाइथागोरस ने इसको बेटा डिस्कवर किया था, इस बारे में स्टडी की थी, तो इसलिए इसको पाइथागोरन ट्रिपलेट बोला जाता है, ठीक है। अब हम इसको जानते हैं कि पाइथागोरन ट्रिपलेट होती क्या है। So a set of 3 numbers which satisfy a relation square of a number is equal to the sum of the square of others 2 number, ठीक है। यहाँ क्या बोला गया है कि दो नंबर्स का स्क्वायर जो है, दो नंबर्स के स्क्वायर का सम इक्वल होता है square of other 2 numbers. देखो स्क्वायर ऑफ ए नंबर मतलब एक नंबर का स्क्वायर इक्वल होता है sum of the square of 2 number, दो जो बच गए नंबर उनके स्क्वायर के सम के इक्वल होता है, ठीक है। और इसको हम बोलते हैं Pythagorean triplet. If A B और सी आर एनी इंटीजर्स, ठीक है, ए बी सी एक इंटीजर्स हैं। इंटीजर क्या होते हैं, 1 2 3 4 5 माइनस 1 2 3 माइनस 5 माइनस 6, ये, ठीक है, 1 बाई 2 या 2 बाई 3 ऐसे नंबर नहीं, 1 2 3 4 इस तरीके से, ठीक है।
तो क्या होगा, ए की स्क्वायर प्लस बी की स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, सी की स्क्वायर के, ठीक है। One number of the Pythagorean triplet is given, we will find out the other two numbers of this, ठीक है। अगर हमें बेटा एक नंबर पता हो तो हम जो बाकी बच गए दो नंबर उनको फाइंड आउट कर सकते हैं। अभी तक आपने सुना होगा कि हमें एक पता होता है वेरिएबल, तो हम दो, दो वेरिएबल पता हो तीन में से तो एक को फाइंड आउट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमें एक पता होगा तो हम दो फाइंड आउट कर सकते हैं, इसीलिए। और ये है हमारी पाइथागोरन ट्रिपलेट, ओके। अब देखो बेटा, नंबर दो तरीके के होते हैं, कौन कौन से, एक तो होते हैं इवन और एक होते हैं ओड। तो इवन नंबर के लिए पाइथागोरस ट्रिपलेट कैसे निकालते हैं और ओड नंबर के लिए, दोनों के लिए अलग अलग है थोड़ी सी, तो हम उसको पढ़ते हैं। I take a number eight, तो बेटा अगर हम इवन नंबर लेते हैं, इवन नंबर कौन से होते हैं जो टू से डिवाइड हो जाते हैं, तो एट को लेते हैं। हाफ ऑफ द नंबर, अगर इसका हाफ करते हैं तो चार आता है, फिर इसका स्क्वायर करते हैं तो हमें कितना मिलता है, सोलह। अब इस स्क्वायर में हम एक ऐड करेंगे तो सत्रह मिला, और अगर इस स्क्वायर में एक घटा देंगे तो हमें पंद्रह मिला। Now you will get this set of number eight five eight fifteen और सेवनटीन। इस तरीके से हमें क्या नंबर मिले बेटा, एट मिला, फिफ्टीन मिला और सेवनटीन मिला, ठीक है। तो चेक पाइथागोरन ट्रिपलेट, अब हमें ये चेक करना है कि ये पाइथागोरन ट्रिपलेट है या नहीं है। तो हमें पता है ए की स्क्वायर बी की स्क्वायर, इन दोनों का स्क्वायर इसके बराबर आना चाहिए, तो करके देखते हैं। तो इनका स्क्वायर निकाला तो ये इसके बराबर आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब this set is the number, this set of number is Pythagorean triplet. और यहाँ पर एक और नोट करना है बेटा बात, पाइथागोरन ट्रिपलेट्स में जो होते हैं इंटी, ये इंटीजर्स होते हैं, ठीक है। मतलब कि चाहे माइनस एट हो तो भी चलेगा, लेकिन एट बाई टू या ऐसे कुछ भी नहीं चलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर बेटा अगर ओड नंबर हो तो देखो, to find Pythagorean triplet for the given odd number take an odd number. हमने ओड नंबर ले लिया नाइन, इसके ओड नंबर क्या होते हैं जो टू से डिवाइड नहीं हो पाते, ठीक है। <coughs> अब देखो बेटा स्क्वायर किया इस नंबर का तो हमें क्या मिला, एटी वन, ठीक है। अब इस, अब बेटा ये क्या है, ओड नंबर है, तो इसको हम क्या करते हैं, दो ऐसे भागों में स्प्लिट करते हैं, डिवाइड करते हैं, बांटते हैं कि उन दोनों नंबर्स के बीच का क्या होता है, डिफरेंस वन आता है, ठीक है। ये ध्यान रखना है। और उनका जो सम होता है वो एटी वन, मतलब वही आता है जिसको हम डिवाइड करते हैं। जैसे कि एटी वन को डिवाइड किया तो हमें यहाँ पर क्या मिला, चालीस और इकतालीस, इन दोनों का डिफरेंस वन आता है, ठीक है। लेकिन इन दोनों को ऐड करोगे तो एटी वन आता है। तो इस तरीके से हमें इनको डिवाइड करना होता है। Now you will get a set of number nine, forty और फोर्टी वन। तो हमें वो नंबर्स मिल गए, एक तो नाइन ही था और एक फोर्टी और फोर्टी वन हमने निकाल लिया। Is this set a Pythagorean triplet. अब हम इसको फाइंड आउट करते हैं कि ये पाइथागोरन ट्रिपलेट है या नहीं। तो हम कैसे करते हैं बेटा, ये वाली इक्वेशन को करेंगे हम, ए की स्क्वायर बी की स्क्वायर इक्वल टू सी की स्क्वायर के वेरीफाई। तो हमने इनमें से दो नंबर का स्क्वायर का सम किया तो ये थर्ड के इक्वल आता है, ठीक है। इसलिए ये क्या है, this set of number is a Pythagorean triplet, okay. अब यहाँ पर एक और बात बेटा, Consider a form of Pythagorean triplet of ये ये ये। हम बेटा यहाँ पर एम को टू एम क्यों लेते हैं? तो देखो अगर हम इसको सिंगल एम लेंगे तो यहाँ पर क्या होता है, using this form try to find out the Pythagorean triplet. Let one number, one member of the Pythagorean triplet is twelve. अगर एक मेंबर ट्वेल्व है, ठीक है, तो फर्स्ट टेक एम की स्क्वायर माइनस वन। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, एम की स्क्वायर माइनस वन कर देंगे। अगर एम हमारा क्या आ गया ट्वेल्व है, तो हम ट्वेल्व में क्या करेंगे, ट्वेल्व का स्क्वायर करके एम की स्क्वायर, सॉरी, ठीक है। तो अगर हम एम की स्क्वायर हमारा यहाँ पर क्या ट्वेल्व है, तो हम क्या निकालेंगे, यहाँ पर एक ऐड कर देंगे इसमें, तो थर्टीन हो गया। अब थर्टीन एम की स्क्वायर थर्टीन तो हो ही नहीं सकता, किसी भी संख्या को अगर हम स्क्वायर करते हैं तो वो थर्टीन तो देता ही नहीं, तो ये पॉसिबल नहीं है। और बेटा अगर किसी में से एक घटा देंगे तो ग्यारह बचता है, तो बेटा ग्यारह भी नहीं आता। अगर हम किसी संख्या का स्क्वायर करते हैं तो हमें ग्यारह नहीं मिलता, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। इसीलिए वैल्यू जो एम की है वो एक इंटीजर नहीं मिलेगी हमें यहाँ पर, लेकिन हमें इंटीजर चाहिए, तो इसलिए हम यहाँ पर एम को सिंगल एम नहीं लेते, हम यहाँ पर टू एम लेते हैं, ठीक है। तो देखो टू एम लेंगे तो टू एम को ही ट्वेल्व के इक्वल रखेंगे, जहाँ से हमारे पास एम जो है सिक्स के बराबर आ जाएगा। तो एम की स्क्वायर प्लस वन करेंगे तो यहाँ पर थर्टी सेवन आएगा, फिर एम की स्क्वायर माइनस वन करेंगे तो थर्टी फाइव आएगा। So twelve, thirty five, thirty seven is a set of Pythagorean triplet. आपको ये याद रखना है कि हम यहाँ पर टू एम लेते हैं, सिंगल एम नहीं लेते, ओके। अब बेटा देखो आगे हम इसको करते हैं क्वेश्चंस को। Find the Pythagorean triplet whose one number is ten या सेवन या सिक्सटीन या एटीन। अगर हमें हमें यहाँ पर एक नंबर दे रखा और हमें दो नंबर फाइंड आउट करने हैं, तो देखो कैसे करोगे बेटा। <clears throat> यहाँ पर देखो दस दिया है, दस क्या है, is an even number, therefore even number को हम टू एम के इक्वल रखेंगे, फिर इसको डिवाइड करेंगे टू से, यहाँ से एम की वैल्यू आ गई फाइव। अब एम के स्क्वायर निकालेंगे और उसमें वन ऐड कर देंगे तो हमें मिलेगा ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। उसके बाद फिर हम एम की स्क्वायर में से ही क्या करेंगे, एक नंबर माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा ट्वेंटी फोर। तो इसलिए फाइव, ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी सिक्स क्या है, इज़ ए पाइथागोरन ट्रिपलेट। तो ये क्या हो गए, एक पाइथागोरन ट्रिपलेट हो गए, ठीक है। अब बेटा यहाँ पर देखो एक बात और ध्यान रखना बेटा, हम यहाँ पर क्या ले रहे हैं, वन मिनट देखो ये चीज़ हमने यहाँ पर गड़बड़ कर दी है। हम यहाँ पर जिस नंबर को डिवाइड करते हैं वही नंबर लेते हैं, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर ना हम पाँच नहीं लेंगे, दस लेंगे, ओके। यहाँ पर हम क्या लेंगे, टेन लेंगे, ठीक है। इसको सही कर लेना, वन मिनट, यहाँ पर टेन आएगा बेटा, ओके। अब बेटा देखो तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, इज़ ए पाइथागोरन ट्रिपलेट, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो बेटा, नेक्स्ट क्या है, हमें नेक्स्ट दिया हुआ है सेवन। तो सेवन क्या है, seven is an odd number, ठीक है। देयरफॉर सेवन का ओड नंबर है तो हम इसको क्या करेंगे, इसका स्क्वायर लेंगे और इसको स्प्लिट करेंगे। तो now after splitting the number forty nine such that difference between these two number is one, तो हमने इसको डिफरेंस को किया, ठीक है, इनके मतलब स्प्लिट किया इस फोर्टी नाइन को, तो हमें दो नंबर मिले पच्चीस और चौबीस। पच्चीस में से चौबीस गए तो एक बचता है और दोनों को ऐड करते तो फोर्टी नाइन आता है। तो इसका मतलब क्या हो गया बेटा कि हमारा सेवन, ट्वेंटी फोर और फोर्टी नाइन क्या है, एक पाइथागोरन ट्रिपलेट है, ठीक है। अब यहाँ पर बेटा हम क्या करते हैं, यहाँ देखो सिक्सटीन दिया है तो sixteen is an even number, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, टू एम जो है किसके बराबर रखेंगे, सिक्सटीन के। यहाँ से एम की वैल्यू आ गई एट। अब इसका वर्ग, वर्ग संख्या मतलब बेटा कि आप कहोगे स्क्वायर नंबर, यहाँ पर लिखोगे स्क्वायर नंबर, ठीक है। तो एम की स्क्वायर क्या आ जाएगा सिक्सटी फोर, इसमें हम एक ऐड करेंगे तो पैंसठ आएगा, एक घटाएंगे चौंसठ में से तो तिरसठ आ जाएगा, ओके। इसलिए यहाँ पर ये बेटा हटा के यहाँ पे सिक्सटीन करना, नंबर हमें सिक्सटीन दे रखा था, ठीक है, ये मैंने गलती से लगा दिया। Sixteen is a Pythagorean triplet, okay. तो यहाँ पर सिक्सटीन क्या है, पाइथागोरन ट्रिपलेट है, ओके। अब यहाँ पर देखो बेटा फोर, फोर्थ में एटीन दिया है, ये भी इसी तरीके से इवन नंबर है, हम इसको इसके सामने रखेंगे, नाइन आ जाएगा, नाइन का स्क्वायर लेके इसमें ऐड करेंगे वन, और एक बार नाइन का स्क्वायर लेके इसमें से माइनस करेंगे तो एट्टी आएगा। अब इसमें क्या है, नाइन एटी नाइन नहीं आएगा बेटा, ठीक है, यहाँ पर एटीन आएगा, ओके। एटीन, एटी और eighty two is a Pythagorean triplet, ठीक है। अब सेकंड क्वेश्चन क्या है बेटा, देखो सेकंड क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है कि check these which, check these which given below are Pythagorean triplet, इनमें से कौन सा पाइथागोरन ट्रिपलेट है ये चेक करना है। तो देखो इसके लिए हमें पता है बेटा कैसे चेक करते हैं, if A B C are the integers then A B, A की स्क्वायर प्लस बी की स्क्वायर जो है वो सी के स्क्वायर आना चाहिए, मतलब दो संख्याओं का सम जो है तीसरे के बराबर आना चाहिए वर्ग का, ठीक है। तो it is called Pythagorean triplet, तो इसको हम पाइथागोरन ट्रिपलेट बोलेंगे फिर, ठीक है। तो देखो ये दे रखा है, पहले हमने ये लिया, इसमें दो संख्याओं का स्क्वायर किया और उनका ऐड किया, तो ये थर्ड वाले के क्या हुआ, इक्वल आया इन दोनों का सम, ठीक है। तो इसलिए हम क्या कह देंगे, ये क्या है, एक पाइथागोरन ट्रिपलेट है, ठीक है। इसी तरीके से हम नेक्स्ट का करेंगे बेटा, इन दोनों का निकालेंगे और इन दोनों को ऐड कर देंगे। बड़ी वाली के हम बड़ी वाली को इधर रखते हैं हमेशा, ठीक है, तो उसके इक्वल आना चाहिए, तो इक्वल आ गया बेटा, ठीक है। तो इसलिए ये भी क्या एक पाइथागोरन ट्रिपलेट है, ओके। अब नेक्स्ट देखो बेटा, ये है फाइव ट्वेल्व थर्टीन, यहाँ पे क्या है, फिर से फाइव और ट्वेल्व का स्क्वायर का आ, मतलब सम करेंगे, ऐड करेंगे तो वो थर्ड के इक्वल आएगा, तो आ गया इक्वल। इसका मतलब ये भी क्या है, एक पाइथागोरन ट्रिपलेट है, ठीक है। अब हम करते हैं फोर्थ, फोर्थ में क्या दिया है, सेवन ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन, इनमें ये दोनों का लेते हैं बेटा स्क्वायर, ठीक है, और इसका थर्ड के इक्वल रखते हैं। अब इनको रखते हैं, इन दोनों को ऐड करते तो हमारे पास आता है 833, जबकि यहाँ पर 841 है, तो ये इक्वल नहीं आया, इसलिए ये जो ट्रिपलेट है is not a Pythagorean triplet, तो इसलिए पाइथागोरन ट्रिपलेट नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से बेटा हमको ये चेक करने हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतना ही। अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.